पंजाब के सरहिंद में ठंड का डबल अटैक शुरू हो गया है दिन प्रति दिन कड़ाके की सर्दी के साथ सड़कों पर घना कोरा दिखाई दे रहा है हाला के आज शहर में कम बाहरी एरिया में ज्यादा धूंद चाय हुई है धूंद के कारण सुभा के वक्त वाहन भी रे कि पहले सब्ता में दो दिन अच्छी ठंड दिखाए दिये ठंड पढ़ने लगी है और हर राज में अगर हम पंजाब की बात करते तो आप देख सकते हैं किस तरह से ठंड पढ़ रही है यहां आने जाने में भी लोगों को प्राब्लम होती है और मेरे साथ यहां के कुछ निवासी मौस्जूद हैं हम उनसे बातचीत करते हैं जानते हैं कि यहां पे ठंड किस तरह से अपना पैर फसार रही है तो सर आपका नाप जिस तरह से ठंड बढ़े उस पर आप क्या करना सा ओगें यह देखिए यह पिछले 5-6 दिन से काफी ठंड पढ़ रही है और यह फोग हम जिसको पंजाबी में दुंद बोल देते हैं इसका कहर बहुत ज़्याद है अभी हम जब वहां चलाते हैं तो कुछ भी दिखाई न जैसे आप यातायाद करते आने जाने में क्या दिकते आती यह देखिए आवाजाई में बहुत साफ़दानी के साथ चलना पड़े या क्यूंकि सामने घर से जब निकलते हैं तो कुछ नहीं दिखता है दिन में ही हंदेरा चा जाता है क्यूंकि यह जो हम इसको चादर बोल चाहिए ठंड से बचा करने के लिए ठीक है कपड़े अब पूरे पहनो मूं डग करको हाथ में गलब्स और कहीं चाय मिल जाए तो बात ही कुछ लग गया है जैसे ठंड की बात करें तो हम आए दिन एक्सिडेंट होते रहते हैं उस पर क्या कहना चाहो गया देखिए एक्स से हाथ से हो चुके हैं तो अभी प्रशाशन की बात करें तो पुल्स की और से सुकता प्रमंद किये जाते हैं रात को गाड़ियों के पीछे रिफलेक्टर होते हैं जो लैड परती है तो मालम हो जाता है भी आगे कुछ जा रहा है उससे बचा हो जाता है तो रात को तो यह पांच और दस दिन ही होते हैं, दस दिन में हम अगर अपने आपको सेफ कर लेंगे, दस मेंट लेट हो जाएंगे, लेकिन जिन्दगी से हाथ नहीं दोना पड़ेगा, क्योंकि ठंड अभी बोल पड़ेगी, से भी जादा पड़ेगी, अभी तो शुरुवात हुई है तो मेरे साथ जैसे यहाँ पंजाब के निवासी तजिंदर से बात चीत हुई, यहाँ पे ठंड को लेके साओधानिया बरतनी पड़ेगी, कैमरा परिशन संदीफ के साथ मैं सौम्या सिंग है, अन्वी नुज़ुजुजुजुजुजुजुजुजुजुजुजुज